मैं सुप्रिया आप सभी को Supriya education hub YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में क्या देखने वाले हैं? आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग Chemistrysubsidiary का top 10 question देखने वाले हैं। देखिए, मैं आप सभी को एक बात बता दूं, आप लोग अगर top 10 question नहीं खरीद सकते तो चिंता मत कीजिए। आप लोगों को जो भी सब्जेक्ट का चाहिए मुझे टेलीग्राम पे आके मैसेज कर दीजिए या फिर इंस्टा पे आके मैसेज कर दीजिए, आप सभी को मिल जाएगा। ओके, तो चलिए देखिए क्या है top 10 question. आज हम लोग Chemistrysubsidiary का top 10 question देखने वाले हैं। इससे खुशी की बात यह है कि हम लोग सॉल्यूशन के साथ सभी क्वेश्चनों का आंसर देखने वाले हैं, क्योंकि सिर्फ क्वेश्चन से आप लोगों का कुछ भला नहीं होने वाला है। ओके, तो देखिए क्या है, एक्सप्लेन द टर्म्स। पहला ऑप्शन है स्पेशल स्पेसिफिक कंडक्टिविटी, दूसरा है मोलर कंडक्टिविटी, और देखिए यहाँ पे 4 लिख दिया गया हुआ है, 4 सेल कांस्टेंट, ये 4 नहीं 3 ही है। ओके, अगर इसका मतलब कि जो क्वेश्चन सेट किए हैं अगर उनसे छूट भी गया होगा ना, तो 3 में आप, आप लोगों को हो सके तो इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी का पूछा जाए और फोर्थ सेल कांस्टेंट। बस आप लोगों को समझना है स्पेसिफिक कंडक्टिविटी क्या होता है, मोलर कंडक्टिविटी क्या होता है, सेल कांस्टेंट क्या होता है और इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी क्या होता है। ये चारों टर्म समझना है। मैं आप लोगों को 2019 का क्वेश्चन बैंक सॉल्यूशन करवाई हुई हूँ, उसमें मैं ये सारा एक्सप्लेन की हुई हूँ, लेकिन मैं फिर से एक्सप्लेन करूँगी ताकि आप लोगों का रिवीजन हो सके। अगर आप लोगों को 2019 का total question, each and every question, physical, inorganic, organic सभी का सॉल्यूशन चाहिए होगा तो आप लोग मुझे टेलीग्राम पे मैसेज करके 2019 का भी और 2015 का भी, 2017 का मैं पीडीएफ रेडी नहीं की हुई हूँ और पता नहीं कहाँ है, वो मिल भी नहीं रहा था, लेकिन 2015 और 2019 का सॉल्यूशन रेडी है तो आप लोग ले सकते हैं। ओके, आप लोग को जो कुछ भी चाहिए, क्वेश्चन बैंक हो, top 10 question हो, कुछ भी चाहिए तो टेलीग्राम पे मैसेज कीजिए, आप लोगों को अवेलेबल करवा दिया जाएगा। चलिए इसका सोल्यूशन देखिए, क्वेश्चन नंबर 1 का ए का एक्सप्लेन द टर्म्स। चलिए सबसे पहला क्या है, explain the terms special conduct specific conductivity. तो देखिए स्पेसिफिक कंडक्ट-, कंडक्टिविटी वो कंडक्टिविटी होता है जो किसी भी एक एम एल में जितना भी कंडक्टेंस होता है ना, देखिए डेफिनेशन समझिए पहले अच्छे तरीके से। Conductance due to all the ions present in 1 M L of electrolytic solution. कोई सॉल्यूशन होगा जिसका वॉल्यूम होगा 1 एम एल, उसमें जितने भी कंडक्ट, उसमें जितने आयन प्रेजेंट होंगे उस आयन के द्वारा जितने भी कंडक्टेंस होंगे ना, उसी को हम लोग स्पेसिफिक कंडक्टिविटी कहते हैं। तो क्या है आप लोगों को याद रहेगा स्पेसिफिक कंडक्टिविटी क्या होता है, एक बार मेरे साथ बोलिएगा, आप लोग कोशिश कीजिए याद हो जाएगा। Conductance due to all the ion present in, conductance due to all the ions present in 1 centimetre cube या फिर 1 M L of electrolytic solution. Okay, तो इसको हम लोग स्पेसिफिक कंडक्टिविटी जो है ना, इसको हम लोग कप्पा से डिनोट करते हैं। ओके, किससे डिनोट करते हैं, कप्पा से। और कप्पा का एक और फार्मूला होता है जो कि होता है कंडक्टेंस इनटू सेल कांस्टेंट। ये क्या होता है ये भी मैं बता देती हूँ। ये स्पेसिफिक कंडक्ट-, कंडक्टिविटी का फार्मूला है conductance into cell constant. Conductance होता है आप लोगों का 1 अपॉन रेजिस्टेंस और सेल कांस्टेंट होता है आप लोगों का क्या होता है एल अपॉन ए। तो आप लोग इस टाइप से भी फार्मूला को याद रखिएगा। चलिए देखिए, specific conductance is denoted by kappa and its unit is देखिए इसका यूनिट कैसे निकालते हैं ये मैं आप लोगों को सिखा देती हूँ, क्योंकि आप लोग इसको एग्जामिनेशन के दिन तक आप लोगों को याद नहीं रह पाएगा, क्योंकि बहुत सारे यूनिट हो जाएंगे ना, इसलिए। तो देखिए ये तो याद रहेगा ना, और ये याद भी रखना है। स्पेसिफिक कंडक्टिविटी जो होता है वो कंडक्टेंस इंटू सेल कांस्टेंट होता है। कंडक्टेंस क्या होता है, वन अपॉन रेजिस्टेंस होता है, और सेल कांस्टेंट क्या होता है, लेंथ अपॉन एरिया। और सभी को पता है रेजिस्टेंस का यूनिट जो होता है ना वो ओम होता है। ओके, तो हम लोग का वन अपॉन ओम क्या हो जाएगा, यहाँ पे आएगा ओम इनवर्स। और देखिए लेंथ का क्या होता है, मीटर होता है, और एरिया का क्या होता है, मीटर स्क्वायर। तो ये मीटर से मीटर कट गया तो क्या आ जाएगा, ऊपर आएगा मीटर इनवर्स, मतलब ओम इनवर्स मीटर इनवर्स, या फिर हम लोग बोल सकते हैं ohm inverse centimetre inverse. Okay, क्योंकि अगर सेंटीमीटर में टर्म को डिनोट किया जाए तो सेंटीमीटर भी बोल सकते हैं। और एक और मैं मजे की बात बताती हूँ, ओम को इन्वर्स करते हैं। ओके, ओम को इन्वर्स करते हैं ना, मतलब तो ओम को इन्वर्स करके क्या लिख सकते हैं, पीछे से लिखना स्टार्ट कीजिए, एम फिर एच फिर ओ। ओके, तो हम लोग महो लिख सकते हैं, ओम इनवर्स की जगह पे हम लोग महो भी लिख सकते हैं। तो वही यूनिट दिया गया हुआ है, आप लोग इसको ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स लिख सकते हैं, या फिर ओम इनवर्स को हम लोग लिख सकते हैं महो सेंटीमीटर इनवर्स। और महो को एक और टर्म हम लोग जानते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं साइमन। तो आप लोग ये सभी यूनिट को एग्जामिनेशन में लिख दीजिएगा। स्पेसिफिक कंडक्टेंस क्या होता है, एक बार स्पेसिफिक कंडक्टेंस बोलो या कंडक्टिविटी एक ही बात है। तो स्पेसिफिक कंडक्टिविटी क्या होता है, conductance due to all the ions present in one centimetre cube volume of electrolytic solution. Okay, चलिए मोलर कंडक्टिविटी क्या होता है। मोलर कंडक्टिविटी भी कुछ नया टर्म नहीं है, बस इसमें देखिए स्पेसिफिक कंडक्टेंस में वन एम एल चाहिए, मोलर कंडक्टिविटी में वन मोल चाहिए। यही अगर इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी एग्जाम में पूछ दिया जाता है तो उसमें वन ग्राम ऑफ इक्विवेलेंट चाहिए। ओके, तो आप लोग ज़्यादा दिमाग मतलब कि इस टाइप ज़्यादा रटने की कोशिश नहीं कीजिए, सीधा याद कीजिए। ऐसा conductance due to all the ions present in, अगर वन एम एल ऑफ solution में है तो specific conductance, one mole of electrolytic solution में है तो molar conductivity, one gram of equivalent में है तो आप लोग को इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी हो जाएगा। तो मोलर कंडक्टिविटी का क्या डेफिनेशन है, conductance due to all the ions, conductance due to all the ions of that volume of electrolyte which contains one mole of electro electrolyte. और मोलर कंडक्टिविटी क्या होता है, kappa into kappa into volume, और वॉल्यूम क्या होता है, volume which contains one mole of electrolyte. Okay, जिसमें एक मोल होगा इलेक्ट्रोलाइट का वो वॉल्यूम होगा, और लेमडा एम मतलब molar conductivity, it is denoted by lambda m and its unit is siemens centimetre square mole inverse. Okay, चलिए देखिए अब हम लोग का तीसरा क्या था, तीसरा टर्म था सेल कांस्टेंट। देखिए सेल कांस्टेंट का डिफिनेशन अगर आप लोगों को याद नहीं रहता है तो देखिए आप लोगों को तीसरा टर्म है सेल कांस्टेंट। अगर सेल कांस्टेंट का डिफिनेशन याद नहीं रहता है तो देखिए कैसे याद रखते हैं, बस इतना याद रखिएगा सेल कांस्टेंट जो होता है वो एल अपॉन ए होता है। अगर एग्जामिने एग्जामिनेशन में नहीं याद आ, याद आता है तो आप लोग लिख दीजिएगा cell constant is defined as, okay, cell constant is defined as the distance between two, the distance between two electrode और area of cross section. Okay, the cell constant is cell constant is divide, क्या बोलते हैं, defined. Okay, cell constant is defined as the ratio of distance between two electrode और divided by area of cross section of the electrolyte. Okay, मतलब आप लोगों को बस इतना याद रहेगा ना, एल बाई ए। तो आप लोग एल, एल क्या होता है, डिस्टेंस बिटवीन टू इलेक्ट्रोड, और ए क्या होता है, area of cross section of electrode. तो यही लिख दीजिएगा, ये दोनों का डिवीजन जो होता है हम लोग का सेल कांस्टेंट कहलाता है। ओके, देखिए किस प्रकार से डिफाइन किया गया हुआ है। Cell constant is the ratio of distance between the electrode divided by the area of cross section of the electrode. It is denoted by B. और सेल कांस्टेंट क्या होता है, एल बाई ए। और इसका यूनिट क्या होता है, इसका यूनिट होता है क्या होता है, ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। देखिए मैं कैसे यूनिट याद रखती हूँ। लेंथ का मीटर होता है, एरिया का मीटर स्क्वायर, एक से एक कट जाएगा, मतलब वन बाई मीटर, मतलब मीटर इनवर्स हो जाएगा। और इस तरीके से आप लोगों का सेल कांस्टेंट का भी डेफिनेशन मैं समझा दी। तो अभी आप लोग क्या समझे, अभी आप लोग समझे स्पेसिफिक कंडक्टेंस क्या होता है। तो specific conductance, conductance due to all the ions present in that volume of electrolyte which contains one M L cube volume. Okay, और मोलर कंडक्टिविटी क्या समझे, conductance due to all the ions present in that volume of solution which contains one mole of electrolyte. और सेल कांस्टेंट क्या समझे, cell constant is defined as the ratio of, the ratio of distance between two, distance between two electrode and area of cross section. तो हम लोग ये तीनों डिफिनेशन समझ चुके हैं। अब नेक्स्ट देखेंगे हम लोगों का इक्विवेलेंट कंडक्टेंस, कंडक्टेंस जो होता है उसका डाइल्यूशन पे क्या इफेक्ट होता है। डाइल्यूशन कहने का क्या मतलब है, जब हम लोग उसका कंसंट्रेशन को क्या करेंगे, देखिए डाइल्यूशन मतलब होता है पानी, उसमें पानी हम लोग डाल रहे हैं। जैसे आप लोग देखिए चीनी का शरबत पी रहे हैं, उसको एज्यूम कीजिए, थोड़ा सा आप लोगों को ज़्यादा क्लियर समझ में आएगा। आप लोग चीनी का शरबत पी रहे हैं, उसमें चीनी है सही मात्रा में और पानी भी है, और उसमें अगर आप लोग और ज़्यादा पानी को रख दीजिएगा तो क्या फिर उसके बाद पीजिएगा तो वो आप लोगों को कम मीठा लगेगा। ऐसा नहीं आप लोगों को लग रहा है तो आप लोग शरबत पहले ले लीजिएगा पीजिए पीने के लिए, और उसके बाद क्या कीजिएगा उसमें थोड़ा सा पानी रख के उसके बाद पीजिएगा, आप लोगों को वो कम मीठा लगेगा। कम मीठा लगने का क्या मतलब है, उसका कंसंट्रेशन है ना वो घट जाएगा। तो वही मतलब जब हम लोग डाइल्यूशन को बढ़ाते हैं तो हम लोग का कंसंट्रेशन घट जाता है। मतलब ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है एग्जामिनेशन में, अगर कंसंट्रेशन डिक्रीज करेंगे तो इक्विवेलेंट कंडक्टेंस पे क्या वेरिएशन होगा, और डाइल्यूशन को बढ़ा रहे हैं तो हम लोगों का इक्विवेलेंट कंडक्टेंस पे क्या वेरिएशन होगा, इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग समझेंगे। आप लोग वो जो क्वेश्चन ऐसे मैं चाहूँ तो ये आप लोगों को top 10 question का जो मैं सॉल्यूशन रेडी की हुई हूँ सभी सब्जेक्ट का, वो आप लोगों को फिफ्टी रुपये में पे कर सकती हूँ, लेकिन मैं नहीं चाहती हूँ आप लोग पैसा वेस्ट कीजिए। आप लोग आराम से नोट्स से पढ़ के बनाइएगा तो ज़्यादा अच्छा होगा। ओके, चलिए देखिए, explain the variation of equivalent conductance with dilution. तो हम लोग को बताना है, तो इक्विवेलेंट कंडक्टेंस जो होता है ना वो बढ़ता है। ओके, कब बढ़ता है, जब हम लोग कंसंट्रेशन को इंक्रीज करते हैं। कंसंट्रेशन को इंक्रीज करने का क्या मतलब है, डाइल्यूशन को घटाते हैं तो हम लोग देखिए डाइल्यूशन कंसंट्रेशन दोनों, डाइल्यूशन अगर बढ़ाते हैं तो कंसंट्रेशन घटता है, कंसंट्रेशन घटाते हैं तो डाइल्यूशन बढ़ता है, मतलब इन्वर्सली रिलेशन होता है। कैसे रिलेशन होता है मैं आप लोगों को वो शरबत वाला एग्जाम्पल देके बता चुकी हूँ। ओके, तो equivalent conductance increases as concentration increases, और एक या फिर ये लिख दीजिएगा equivalent conductance increases as dilution decreases. क्या कारण है, देखिए कारण पढ़ लीजिए। विद डाइल्यूशन, जब हम लोग डाइल्यूशन करते हैं तो the ion become far apart from one another. जब हम लोग देखिए यहाँ पे देखिए यहाँ पे दो आयन है, जब हम लोग डाइल्यूशन करते हैं मतलब उसमें पानी मिलाते हैं तो आप सभी को पता होगा इस दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है ना वो बढ़ जाता है। ओके, तो हम लोग का ये दोनों आयन के बीच में डिस्टेंस जो है ना वो बढ़ जाता है और हम लोग का पेयर फॉर्मेशन जो होता है ना वो डिक्रीज हो जाता है। क्या होता है जब हम लोग डाइल्यूशन करते हैं ना तो दो आयन के बीच में जो डिस्टेंस होता है वो डिस्टेंस बढ़ जाता है। इ-, इससे हम लोग का इक्वि-, जब डिस्टेंस बढ़ जाता है ना तो हम लोग का इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी भी बढ़ जाता है। और हम लोग का ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की बात की, ओके, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में ऐसा होता है। और equivalent conductance of weak electrolyte also increases with dilution, और इक्विवेलेंट कंडक्टेंस जो होता है वीक इलेक्ट्रोलाइट का वो भी डाइल्यूशन के साथ इंक्रीज करता है, but the effect is not linear because number of ion increases with dilution. और हम लोग जब डाइल्यूशन करते हैं तो इसमें वीक इलेक्ट्रोलाइट में डाइल्यूशन करने पे हम लोगों का नंबर ऑफ आयंस जो है वो क्या होता है, इंक्रीज करता है। ओके, इस तरीके से ग्राफ है, उससे आप लोग समझ सकते हैं। तो ये हम लोगों का क्या था, ये हम लोगों का था explain the variation of equivalent conductance with dilution. देखिए इक्विवेलेंट कंडक्टेंस दोनों में तो बढ़ता ही है, या फिर वो वीक इलेक्ट्रोलाइट है या फिर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, लेकिन दोनों का रीजन अलग-अलग है। ऐसे लिखा हुआ है, आप लोग यहाँ से पढ़ के लिख सकते हैं और समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आप लोगों का, why real gas deviate from ideal behaviour. जो रियल गैस होता है ना वो आइडियल बिहेवियर से क्यों डेविएट करता है, तो मैं थोड़ा सा आप लोगों को बता देती हूँ। जो हम लोग का आइडियल आइडियल गैस का जो इक्वेशन बनाया गया था ना वो हम लोगों को का, एक काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेज है उसका कुछ एजम्पशन है, ओके, उसको मान के बनाया गया था, लेकिन जो रियलिटी की बात किया जाए तो उसमें ऐसा कुछ होता नहीं है, जिस वजह से रियल गैस जो है ना वो डेविएट करता है। वो क्या वजह है हम लोग नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से समझेंगे। इस वीडियो एक ही वीडियो में मैं ज़्यादा अगर आप लोगों को समझा दूँ तो आप लोग अच्छे तरीके से समझ नहीं पाइएगा। ओके, अगर थोड़ा-थोड़ा मैं आप लोगों को पढ़ाती हूँ तो आप लोग के लिए ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि मुझे आप लोगों को Chemistrysubsidiary, फिजिक्स सब्सिडरी सारे सब्जेक्ट कंप्लीट करवाना है ना। तो आज के वीडियो में हम लोग पहला क्वेश्चन देखें, पहला का ए भी, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 2 देखेंगे, रियल गैस क्या डेविएट करता है, और भी जो भी क्वेश्चन होगा उसको करेंगे। ओके, तो आप लोग चिंता मत कीज-, कीजिएगा, top 10 question का फिजिक्स सब्सिडरी हो, Chemistrysubsidiary हो या फिर मैथमेटिक्स ऑनर्स हो, मैं सभी का सोल्यूशन आप लोगों को करवाने वाली हूँ। और कमेंट भी बताइएगा ज़्यादातर कौन से सब्जेक्ट के स्टूडेंट हैं जिसको top 10 question का सोल्यूशन चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thanks for watching my video.